नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे SANJIVAN POSITIVE PARENTING में आपका स्वागत करती हूँ। जब भी नवजात शिशु को हिचकी आती है और वह बार-बार हिचकी लेता है तो माँ पिता चिंता में पड़ जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। आज हम इस वीडियो में देखेंगे यदि नवजात शिशु को हिचकी आती है तो क्या करें, क्या कारण है जिसकी वजह से नवजात बालक में हिचकी आने लगती है और कब आपको हिचकी की चिंता करनी चाहिए या कब आपको डॉक्टर को दिखाना है। सबसे पहले जानते हैं हिचकी के बारे में। बच्चों में हिचकी आना एक सामान्य घटना है, इसमें चिंता की कोई बात नहीं है। जब फेफड़ों के नीचे मौजूद डायफ्राम जिसकी मसल्स में संकुचन होता है तब हिचकी आती है। इसके अलावा कई कारणों से हिचकियाँ आ सकती है। स्पेशली नवजात शिशु में हिचकी आने का एक कारण होता है दूध पीते हुए हवा अंदर लेना। दूसरा, ज़्यादा फीडिंग के कारण शिशु का पेट फूलने लगता है और यदि शिशु का पेट भरा हुआ है तो इसके कारण डायफ्राम की मांसपेशियों में संकुचन और प्रसरण की क्रिया होती है जो हिचकी का कारण बन सकती है। बच्चों को जल्दी जल्दी फीड कराने से भी हिचकी की समस्या हो सकती है। यदि शिशु को सांस लेने में दिक्कत होती है या उसे सांस से जुड़ी समस्या होती है तो भी हिचकी आ सकती है। चलिए अब देखते हैं शिशु को यदि हिचकियाँ आती है तो क्या करें, कैसे छोटे बच्चों में हिचकी को रोका जाए। सबसे पहले तो घबराए नहीं। यदि हिचकी आती है तो शिशु को सीधा पकड़े, उसकी चीन को अपने कंधे पर टिका के पीठ को सहलाना है जिससे शिशु को डकार आएगी और कुछ समय बाद हिचकियाँ अपने आप ठीक हो जाएगी। यदि आप बोतल से दूध पिला रही है तो दूध पिलाने के दो से तीन मिनट बाद शिशु को डकार ज़रूर दिलाए। थोड़ा-थोड़ा करके शिशु को दूध पिलाना है। बच्चों को हिचकी की समस्या होने पर जीभ के नीचे कुछ चीनी के दाने या चीनी से बनी फाइन पाउडर आप रख सकती है। यह हिचकियाँ कम करने में मददगार साबित हो सकती है। यदि शिशु को दूध पिलाने के समय पर हिचकियाँ आने लगे तो थोड़ी देर दूध पिलाना रोक दे। हिचकी बंद होने के बाद फिर से दूध पिलाए। यदि शिशु को बार-बार हिचकी आ रही है और ऊपर बताए हुए सभी उपाय आपने करके देखे, इसके बावजूद भी यदि यह हिचकियाँ दूर नहीं हो रही है तो आपको डॉक्टर को दिखाना है। यदि शिशु को गैस संबंधी समस्या हो रही है, उसे सांस संबंधी समस्या है तो आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी है।
हिचकी आने पर ध्यान रहे, बेबी को ज़्यादा फीडिंग ना करे या अतिरिक्त भोजन ना खिलाए। दूध पिलाने के बाद या कुछ खिलाने के बाद शिशु को थोड़ी देर सीधा पकड़े या सीधा बिठा कर रखे। तो ध्यान रखें, शिशु में हिचकी सामान्य बात है और वह अपने आप ठीक भी हो जाती है, इसीलिए चिंता ना करें और सभी उपायों को फॉलो करें। पेरेंटिंग के और अच्छे अच्छे व्हिडिओज देखने के लिए SANJIVAN POSITIVE PARENTING इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही आप SANJIVAN POSITIVE PARENTING का ऑनलाइन वर्कशॉप घर बैठे ही कर सकती है। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहां पे जाके डाउनलोड करें SANJIVAN POSITIVE PARENTING ऐप और घर बैठे ही बनिए extraordinary parent of extraordinary baby. तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय करें पेरेंटिंग का हर क्षण SANJIVAN POSITIVE PARENTING के साथ। धन्यवाद।